अगर आपके बाइक के इंजिन से इंजिन आयल लिक हो रहा है और आप बहुत ही परिशान है और आपका काम आसा नहीं हो बारा है तब वीडियो आप लोग के लिए है इनके बाइक में इंजिन आयल लिकेज हो रहा है तो ध्यान से पूरा वीडियो देखते रही है और मैं तो अगर आपके पास आपकेट नहीं है तो आप रेसी बॉंड यूज कर सकते हैं यह रेसी बॉंड बहुत ही कम रेट का है कोई भी बाइक के स्टोर में मिल जाएगा आपको जहाँ पे बाइक का आपका पार्ट सुनता है यह जहाँ पे लिकेज में लगाएंगे वहीं चिपक जाएगा दोस्तों बहुत ही बढ़िया सॉल्यूशन है तो यह इंजिन के चारो तरग असा लगा दिया जाता है यह बेश जाएगा है यह लगने के बाद वहाँ पे रबर टाइप का हो जाता है सब्सक्राइब के बाद इंजिन को फिर से अपनी जगा में लगा दिया जाता है और यह हट नट में ही हम लोग को लगा देना पड़ता है यह प्याते कि यह परत है यह दिरे तिरे यह रबर जाता हो जाएगा यह पेंजिन यह पूरा ही रबर टाइप का होता है तो लिकेज होने का अटेंशन अब नहीं रहेगा खतम हो जाएगा लिकेज नहां से भी हो रहा है कि यह लगा दिया जाते है यह एक दव वर्शर का काम करता है और तो लिकेज हो जाता है उसको आफ टाइट करने का दोचीश करने हैं है एंडों के मिचिनिक्स और टाइट होने के बाद ये पिर ये सक्त होके रबर जैसा हो जाएगा अभी एक्दम लिक्विड जैसा है श्यूस्तो तो लीकेज एकतम बंद हो जाता है इसी से एडि आपके बास गास्लेन नहीं है ब सब्सक्राइब को बचाइए और इस साइट के नट में भी उन्होंने लगा दिया है और इसको अब टाइट कर रहे हैं तो देखिए यह कसने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हो जाएगा और इंजिन से जो भी लिकेश था वह पूरा खतम हो जाएगा यह कस्ते जा रहे हैं देख सकते हैं इस सैड में भी कस देंगे यह चारों नट को कस देना पड़ता है इसको लगाने के बाद आप देख सकते हैं बहुत यह बढ़िया तरीके से कस रहे हैं एदम टाइट फिटिंग करेंगे कसने के बाद आप देख सकते हैं यह सैड से ऐसा दिखेगा धीर धीर यह रंग चले जाएगा ओर इंज रंग दिख रहा है वह धीर धीर ब्लैक हो जाएगा गंदगी धूल यह सब डस्ट लगने के बाद यह और इंज टाइप का नहीं लगेगा और भाईक फिर से पहले ज उड़िए इंज आप अब्लैक अजवे गरोफगा इंज वे लोगफगगा ऑ्राइप है का वेगाल पूराइऴ भावागा जया झा सकत अएज है वे अवेगा जटे के लिएवे जब आप जब से इंज बाद आप